देश के गृह मंत्री Amit Shah आज राजधानी भोपाल पहुंच रहे हैं। मध्य प्रदेश सरकार का साल 2003 से लेकर 2023 तक का रिपोर्ट कार्ड आज Amit Shah पेश करने वाले हैं। इसमें सबसे बड़ा कार्यकाल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का रहा है। भोपाल के कुशाभाऊ ठाकरे Convention Centre पर तैयारियां पूरी हो गई है गृह मंत्री Amit Shah के आगमन के लिए। और आपको दिखाएं, ये नाम दिया गया है उस रिपोर्ट कार्ड का, गरीब कल्याण महाअभियान। ये पहली बार हो रहा है जब कोई सरकार अपने 18 सालों के कामकाज का लेखा जोखा जो है आज पेश करने जा रही है। इससे पहले कभी भी चुनाव के समय अगर देखें तो सरकार अपने जो पिछला कार्यकाल होता है उसकी उपलब्धियों के बारे में जनता से बात करती है, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है इतिहास में मध्य प्रदेश के, जब 2003 में जब सरकार बनी थी भारतीय जनता पार्टी की, तब से लेकर अब तक का 2023 तक का जो पूरा बहीखाता है सरकार के कामकाज का, उसे आज जनता के सामने रखा जाएगा। क्या उपलब्धियां हैं खासतौर से मध्य प्रदेश सरकार की, भारतीय जनता पार्टी की सरकार की, कुछ उपलब्धियों को यहाँ पे बाकायदा चिन्हित किया गया है इस तरीके के बड़े-बड़े पोस्टरों के जरिए। और आपको यहाँ दिखा दें कि एक तरफ जहाँ मध्य प्रदेश में शिक्षा को लेकर के जो प्रयोग किए गए हैं और इसके अलावा महिलाओं को लेकर के जो योजनाएं बनाई गई हैं, स्कूल जाने वाली बच्चियों के लिए जो योजनाएं बनाई गई हैं, हर कदम पर सरकार जो है भारतीय जनता पार्टी की बेटियों महिलाओं के साथ रही है, वो तमाम योजनाओं को यहाँ पे प्रदर्शित किया गया है। खासतौर से अगर आप देखें, ये जो तस्वीरें आप सामने देख रहे हैं, इसमें हर जगह आपको बच्ची के जन्म से लेकर के जो महिलाएं होती हैं उनकी शादी तक का पूरा लेखा जोखा, यानी जो योजनाएं मध्य प्रदेश सरकार चला रही है, लाडली लक्ष्मी से लेकर के लाडली बहना तक, वो तमाम योजनाओं को यहाँ प्रदर्शित किया गया है। मध्य प्रदेश में आधी आबादी यानी महिलाओं का वोट बैंक जो है वो करीब करीब अड़तालीस फीसदी के आसपास है और इस तरीके के इस प्रदर्शन के जरिए ये साफ हो गया है कि मध्य प्रदेश सरकार का लेखा जोखा जो 2003 से लेकर 2023 तक का Amit Shah आज सामने रखने वाले हैं, उस प्रदर्शन में, उस रिपोर्ट कार्ड में कहीं ना कहीं सबसे बड़ा जिक्र जो है वो आधी आबादी यानी महिलाओं का ही होने वाला है। महिलाओं को लेकर के मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने जो योजनाएं चलाई हैं उसके सहारे ही भारतीय जनता पार्टी इस बार के चुनाव में एक बार फिर से अपने सबसे मजबूत गढ़ यानी मध्य प्रदेश को जीतने का एक तरीके से दम रख रही है, जीतने की बात कह रही है। देखना यह है कि इस रिपोर्ट कार्ड के बाद मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान को लेकर के, भारतीय जनता पार्टी को लेकर के आखिरकार मध्य प्रदेश की जनता क्या रुख अपनाती है। कैमरामैन अमरीश के साथ रवीश पाल सिंह, भोपाल, aaj tak.